अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो जी आज की वीडियो पूरी देखना, हो सकता है वीडियो अगर लंबी हो जाए तो आज के लिए सॉरी, मगर वीडियो पूरी देखना। आज की वीडियो में बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है और कमेंट करके भी बताना कि वीडियो कैसी लगी। तो जी जो आ, मिट्टी आंटी है, आप लोगों को पता है मिट्टी बाजी है जो, तो बाजी ने आज एक रिएक्शन दिया क्योंकि उनकी दो चार दिन से धुलाइयाँ चल रही है। तो आज उन्होंने एक रिएक्शन दिया और बहुत ही ज़्यादा सख्त लहजे में रिएक्शन दिया। सबसे पहला तो उन्होंने ये बोला कि हम जो केस बीबी है उनको बोल रही है कि हम आपकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन आपने इसको क्यों सर पे चढ़ाया हुआ है, हमारे सर पे क्यों बिठाया हुआ है, और ये औरत हेटरों के यहाँ से आई हुई है, इसने तो उनकी भी पूरी टीम ख़राब कर दी थी, इनकी टीम को उसने तोड़ा था, तो ये ऐसी औरत है। तो भाई मुझे एक सवाल पूछना है। और इसने हाँ ये भी बोली है कि सलमा ने इसको डिसऑन की थी। तो मेरा सवाल ये है कि ये डिसऑन वाली बात मतलब कि आप चाहते हो कि सितारा इसको डिसऑन करे। बाकी इसने आगे भी बोली है, याद दिलाई है इसने कि साजिद भाई आए थे, इसको डिसऑन करके गए, ठीक है। तो आप लोग मेरी एक एक बात के ऊपर गौर करो कि जो इसने बोली है कि साजिद आया था और इसको डिसऑन करके गया था जब ये वो साइड गई थी। बंदा डिसऑन किसको करता है? हाँ, जिसको कभी ऑन करता है उसको डिसऑन करता है ना। इन लोगों ने क्यों इसको डिसऑन किए थे? मैं किसकी बात कर रही हूँ आप लोगों को पता ही है ना, जो हमारे तरफ थी ऑस्ट्रेलिया वाली, मैं उसकी बात कर रही हूँ। उसको ये डिसऑन करवाने की बात कर रही है। तो डिसऑन अगर साजिद ने करके गया था तो क्यों करके गया था, ये बात तो मुझे आज तक के आ, मैं सवाल ही कर रही हूँ कि अगर के कोई ने ऑन किया ही नहीं था तो उसको डिसऑन कैसे किया जा सकता है। तो साजिद ने जब भी जो डिसऑन किया था तो यही लोग के बोलने के ऊपर किया था। और एक बात और, ये जो बार बार बोल रही है ना कि वो गालियाँ देती है, वो हमारे बच्चों को गंदा बोली, हमारे कपड़े फाड़ी, हमारे हस्बैंड के ऊपर बात करी, तो ये करी तो वो करी, तो ऐसा की तो वैसा की। जब वो ये साइड थी और यही काम वो पहले भी कर रही थी, अभी तो खैर मैं तो बोलती हूँ कि उतना नहीं कर रही है जितना यहाँ पे रह के वो करती थी, हमारी साइड थी तब। तब इन लोग इल्ज़ाम लगाते थे कि सलमा करवा रही है, सलमा ने स्क्रिप्ट दी, सलमा ने बोली, सलमा ने पीछे लगाई। तो अब क्या गया तुम लोगों के मुंह में? तुम लोग जो सलमा का नाम लेते थे ना, बार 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 बोलते थे सलमा करवा रही है, सलमा करवा रही है। सलमा ने उसको पचासों दफ़ा समझाई थी, बच्चों पे बात नहीं करो, बुजुर्गों पे नहीं करो, मरेलों पे नहीं करो, वो किसी की नहीं सुनती थी, ठीक है। एंड में सलमा ने उसको यही सब वजह से फिर डिसऑन की कि भाई मैं नहीं करवा रही हूँ, आप लोग खुद देख लो, ठीक है, खुद देख लो कि वो फिर भी कर रही है। फिर भी लोग नहीं माने, नहीं सलमा ही करवा रही है, सलमा राब्ते में है, सलमा झूठी है, सलमा ये है, सलमा वो। अब तो वो तुम लोगों की गोद में बैठी हुई है, अब तो तुम्हारी गोद में बैठ के तुम लोगों के कपड़े फाड़ रही है। अब कौन करवा रहा है? अब बोलो कि सितारा करवा रही है। अब बोलो, क्यों नहीं बोल रही हो कि अब सितारा करवा रही है? पहले तो तुम लोग चीखे मारते थे कि सलमा हमारे कपड़े फड़वा रही है, सलमा हमारे बच्चों पे बात करवा रही है, सलमा हमारे हस्बैंडों पे बात करवा रही है, ऐसी बोलती थी ना बाजी। तो अब बोलो कि पिटारा करवा रही है, क्योंकि पिटारा की गोद में केस बीबी बैठी हुई है, केस बीबी की गोद में ये बैठी हुई है, मीन्स के पिटारा करवा रही है। अब बोलो ना, अब अपनी मालकिन के ऊपर उठाओ आवाज़, बोलो कि निकाले अपनी टीम से ये दोनों बंदियों को, आके यहाँ पे लाइव लगा के इनका नाम लेके इनको डिसऑन करके अपनी ज़िंदगी से फेंके फेंकेंगी। फिर भी सलमा ने अपने सपोर्टरों को बचाने के लिए नहीं, तुम लोगों के इल्ज़ाम को बचाने के लिए, इल्ज़ाम को सच्ची साबित करने के लिए कि हम नहीं करवा रहे, उसने सबको डिसऑन की, ठीक है, इन औरतों के साथ साथ, ताकि उसको भी ना बुरा लगे। और उसको कोई टीम की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि उसकी माँ ने मना कर दी थी कि ये मुद्दा अब आगे नहीं चलेगा, छोड़ दो, तो उसने छोड़ दी। तुम्हारी मालकिन ने तो आज तक के कोई चीज़ को नहीं छोड़ी है, वही पुराने मुर्दे उखाड़ उखाड़ के लाती है, वही पुराने मुर्दे उखाड़ उखाड़ के लाती है। मेरे साथ मेरे जीजा ने ये किया था, मेरी बहन ने वो की थी, हस्बैंड ने शादी किया था, मरने ही नहीं देती है वो मुर्दों को, पीछे ही लगी रहती है। और तुम लोग सलमा के पीछे पड़े थे। मकाफाते अमल, मकाफाते अमल हो रहा है तुम लोगों के साथ में। तुम लोग सलमा पे इल्ज़ाम लगाते थे। जब ये औरत वो साइड गई है ना, तो ये बोलते थे कि सलमा के तो देख लो सपोर्टर ही इसको छोड़ छोड़ के जा रहे हैं, ये तो झूठी है, ये तो कोई सच्चाई नहीं लाई थी, अगर सच्ची होती तो इस तरह से उसके सपोर्टर उसको छोड़ के ना जाते। ये डायलॉग थे ना बाजी तुम्हारे, याद आया कि और याद दिलाऊं? तो तुम तो बहुत खुश हो रही थी कि देखो वो सपोर्टर जो इसको छोड़ के जा रहे थे वो हमारी तरफ आ गए, क्योंकि पिटारा सच्ची है, इसके लिए लोग उससे जुड़ रहे हैं, ऐसे ही कुछ बोल रहा था ना बाजी आप। तो क्या हो गया भाई, अब तुमको तकलीफ हो गई कि वो वहाँ पे बैठ के तुम्हारी क्यों बजा रही है? क्यों ना बजाए भाई, उसका हक बनता है बजाने का, क्योंकि तुम लोगों ने दोनों हाथों से उसका welcome किए थे, सिर्फ और सिर्फ सलमा को नीचा दिखाने के चक्कर में। तो कर भला तो हो भला।
अच्छा, आप लोगों को याद होगा जब ये केस बीबी आके अपना चैनल बना के, पहले तो वो इसके उसके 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 पैनलों पे चढ़ती रही, उसके बाद में फिर उसने अपना खुद का एक चैनल बना ली, पैनल बना ली। उसके बाद में फिर आ, हमने यही बातें की थी कि आज नहीं तो कल है ना ये लीडर बनने के लिए आई है, लीडर बन के बैठ जाएंगी। और जो सपोर्टर है ना, जो खुद को लीडर समझते हैं, जैसे आ, मुल्तानी आंटी है, फसादन आंटी है, आ, बस यही दो है मेरे ख्याल से ना। वो तो दूध वाला तो पहले शुरू में समझता था अपने आप को, फिर उसको तो निकाल के फेंक दिया गया था। तो ये दो तीन जने जो अपने आप को लीडर समझते हैं, तो इनका लीडर पना ख़त्म हो जाएगा। और ये चैनल अगर खोल के बैठ गई ना तो फिर इनको कोई भी नहीं पूछेगा, बस ये पानी कम चाय बन जाएंगे। और वही हुआ, वही हुआ। लेकिन वो टाइम पे इन लोगों को लग रहा था कि क्यों, पता है वो टाइम पे इन लोगों ने बड़ा खुशी खुशी इसको अप्रिशिएट क्यों किए, क्योंकि इसके आने से कुछ ही टाइम पहले ही आ, समीरा ने लोगों के ऊपर, इनके बंदों के ऊपर केस की थी, तो सबको डर लगा पड़ा था कि समीरा फिर से केस कर देंगी, समीरा से डर के रहो। लेकिन जब केस बीबी आई है ना तो उसने बड़ी बड़ी फेंकी कि मैं केस करूँगी, मैं ये करूँगी, मैं वो करूँगी। आज तक के रिजल्ट तो किसी को कुछ नहीं देखने के लिए मिला है। लेकिन हाँ, इनके मुंह में वो टाइम पे ना खूब लड्डू फूटे कि हाँ हमारे तरफ से भी केस होएंगे तो हम तो सेफ रहेंगे, हेटरों के ऊपर केस होंगे तो ये होगा तो वो होगा। इन लोगों ने खूब उसको सर पे बिठाया था। और फिर बाद में कुछ ही दिन के बाद में जब वहाँ पे जाके वो बंदी ऑस्ट्रेलिया वाली बैठ गई तो इन लोग उसको जाके बड़ा अप्रिशिएट करते थे, हंसते थे बल्कि उसकी गालियों पे। जब वो सलमा को गालियाँ दे रही थी ना, एक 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 करके सभी वो पैनलों पे चढ़ के सभी ने अप्रिशिएट करके अपने आप को ऐसे क्लियर करवा रहे थे जैसे सच में जिस जो जो उसने बोली है ना वो सारी बातें हंड्रेड परसेंट सच थी। इसीलिए लोग बैठ के वहाँ पे उसको साथ में, आपने मेरे लिए ये बोला था वो झूठ था ना भी, आप बता दो, ऐसे कर करके अपने आप को ऐसे क्लियर कर रहे, ऐसे कर रहे जैसे पता नहीं आ, केस हुआ हुआ है और बोल रहे हैं कि चलो हमारा नाम निकाल दो। तुम लोग सब ने ऐसा तो कोई भी अब मत बोलो कि ये यहाँ पे क्यों आई है, इसने सर चढ़ाया है, इसने बिठाया है ना। तुम लोगों ने उसका खुले दिल से हाथ खोल के, दोनों हाथे खोल के तुम लोगों ने उसका welcome किए थे। तो किसी के ऊपर इल्ज़ाम तो तुम लोग लगा ही नहीं सकते कि इसने बुलाया उसने बुलाया। केस बीबी के पैनल पे तो फिर भी वो बाद में जाके बैठी थी, पहले तो वो तुम लोगों के ही पैनलों पे आ, इसके उसके आ रही थी और तुम लोग जाके उसको अप्रिशिएट कर रहे थे, हाँ बड़ा अच्छा गाली दे रही है सलमा को, अरे वाह सलमा के लिए अच्छी कहानियाँ बना रही है, मज़ा आया मज़ा आया बोल के तालियां बजा रहे थे, याद है? अब वही सारी चीज़ें वापस से तुम लोगों के साथ में कर रही है। अब बोलो कि पिटारा करवा रही है, बोलो ना क्या हो गया। इसको बोलते हैं मकाफाते अमल।
जब तुम लोगों ने आंख से देखे कि एक बंदी यहाँ पे क्या करके गई है, उसके बाद में तुम लोगों ने खुशियाँ मनाई कि सलमा झूठी थी तो उसको छोड़ के चली गई है, तो वो तो वो तुम लोगों के तरफ आई तो हाँ सितारा सच्ची है, देखो अल्लाह का इंसाफ, हेटर आके यहाँ पे जुड़ रहे हैं, सितारा से जुड़ रहे हैं, ये अल्लाह का इंसाफ है, सितारा को अल्लाह इंसाफ दे रहा है। और अब बोल रहे हो कि ये यहाँ पे क्यों आके बैठी है, इसने तो वहाँ की पूरी टीम क्या, क्या तुड़वा दी थी, इसने वहाँ पे अंगार लगाई थी, इसको तो वहाँ से डिसऑन किया गया था, इसको क्यों बिठाया गया, इसको निकालो यहाँ से। वाह भाई वाह तुम्हारे ड्रामे। सलमा को गाली दे रही थी, हमें गालियाँ दे रही थी, तब तक के तुम लोगों को बड़ी मज़ा आ रही थी। अब तुम लोगों को गालियाँ दे रही है तो तुम लोगों को मज़ा नहीं आ रही, अच्छा नहीं लग रहा है, मज़े लो मज़े। तो जी हाँ, मैं बात चैनल की कर रही थी कि भाई इसको मसला था कि वो जो केस बीबी है वो चैनल क्यों बनाई। लोगों ने बड़े ही तनकीद किए थे कि आप केस करने आए हो तो आप बैक कैमरा केस करो, जो करना है करो, लेकिन आप चैनल मत बनाओ, तो चैनल की वजह से मसला होगा। और वो बात उसने इसने आज एक साल के बाद, एक साल मेरे ख्याल से होने को आया है केस बीबी को, एक साल के बाद में इसने अपने दिल के छाले लाके फोड़ी है कि आपने चैनल क्यों बनाया और चैनल पे आप इस गंदी औरत को बिठा के इतनी इसने गालियाँ दी है उसको, पता नहीं रोज़ा थी कि नहीं थी, टी शर्ट पहन के आके बैठ गई थी और फिर इतनी गालियाँ दी है। अब सामने से आएंगी ना तो फिर बोलेंगे कि देखो आ, ये केस बीबी की गलती डालेंगे और पिटारा की बिल्कुल भी गलती नहीं डालेंगे, जबकि अच्छे से पता है कि पिटारा उसको ऑन कर चुकी है, ठीक है। अब अब पिटारा ने ऑन कर चुकी है और आप लोग अब ये बोलो कि पिटारा ये सब करवा रही है, ठीक है ना। जैसे वो ये साइड थी और कुछ भी बोलती थी तो आप लोग सलमा पे इल्ज़ाम लगाते थे ना, तो अब मुंह खोल के बोलो कि पिटारा तुम लोगों को गालियाँ खिलवा रही है। और अपनी ये बोलती हूँ ना मैं कि एक बाप के तुम लोग है ना, हिम्मत है ना तुम लोगों के अंदर, तो यही बोलना कि पिटारा करवा रही है, ठीक है ना। और हाँ, इसको कुछ नहीं मिला तो ये मैडम ने ये भी बोल दी कि कोई आ, क्या डील हुई है क्या हेटरों के साथ। अच्छा, तू तेरी वॉइसों की जब उसने बात की तो तूने बोली कि मेरी तो कोई वॉइस ही नहीं है, बाकी वो वॉइसें है नहीं है वो तो तू जाने, अल्लाह जाने और वो लोग जाने, लेकिन बिना प्रूफ के तूने इतनी बड़ी बात क्यों बोली कि कोई डील हुई है क्या? हाँ, डील तो तुम लोग करते हो, जब भी तो तुम लोगों के मुंह से यही सारी गंदी बातें निकलती है ना। कैसे गई वो वहाँ पे? हाँ, तुम लोगों ने डील नहीं की है, तुम्हारी खुद की खुद की तुम्हारी सपोर्टर पैनल पे चढ़ के बोल के गई है कि मुझे सना ने बोली थी बिया को ये साइड लेके आओ तो मैं लेकर आई। और सना कौन थी? पिटारा, ठीक है, पिटारा खुद सना नाम की आईडी से थी। तो डील कौन करता है, बेहुदगी कौन करता है, वो सारा वाईटी पे आ चुका है, सबको अच्छे से पता है कि कौन कितना अच्छा है। तो है ना, अपनी ये बड़ी बड़ी बातें तो ना अपने पास रहने दे, और जब तक के प्रूफ ना हो ना इतनी बड़ी बातें नहीं करना कि डील हुई है क्या। मैं आ जाके बस तुम लोगों को खाना हेटरों का ही है ना, अब नाचो, बड़ा तुम लोग वो टाइम पे नाच रहे थे ना कि चलो पॉपकॉर्न लेके बैठेंगे, कि कैसे वो बिया बैठ के वहाँ पे गालियाँ दे रही है सलमा को, हम तो पॉपकॉर्न लेके जाएंगे, तो अब हम पॉपकॉर्न लेकर आएंगे। बहुत अच्छा कर रही है वो, बहुत अच्छा। बाकी मुझे नहीं लगता बाजी का या तो रोज़ा नहीं था या तो आधी रात को भी ये सहरी के टाइम पे वीडियो बना रही है, तभी इसकी लिपस्टिक भी फुल लगी हुई है, लेकिन हाँ सो के उठी हुई है तो समझ ही नहीं आ रहा है कि रोज़ा है कि नहीं है। खैर क्योंकि मैं ये बात इसलिए बोल रही हूँ कि बाजी रोज़े में ही बड़ा झूठ बोलती है कि मैं हमेशा सच बोलती हूँ, ये बोल के बाजी ने झूठ बोली, क्योंकि बाजी को सब कुछ पता है कि पिटारा का एजाज़ का क्या था क्या नहीं था, रियाज का क्या था, इस ए, असगर का क्या था, मतलब किसके साथ में क्या क्या उसके लफड़े रह चुके हैं। ख़ास करके मैं असगर और एजाज की बात करूँगी, उसके बाद भी यह आके बोलती है ना कि नहीं इसका ऐसा कुछ भी नहीं था, उसके ऊपर ब्लेम लगाते हैं, तो इससे बड़ा झूठा तो मैं नहीं मानती हूँ कि कोई हो सकता है। और ये बोल रही है कि यहाँ पे मैं जो बात कर रही हूँ ना, मैं कभी भी झूठ नहीं बोलती हूँ, मैं नाप तोल के बात करती हूँ। तो नहीं बाजी, तुम सबसे बड़ी झूठी हो। दो जने हैं ना तुम लोग, तुम लोग है ना सबसे ज़्यादा दोगले और झूठे हो, क्योंकि तुम लोग चेक लेते हो ना इसके लिए। वो वॉइस लीक हुई ना जो, जिसके वजह से पिटारा खुद ही एक्सपोज हुई है, वो वजह से ना तुम लोगों के अंदर है ना आग लगी हुई है कि लोग आगे भी पिटारा को मजीद एक्सपोज ना कर दे। इससे पहले हम इनके ऊपर तनकीद करके सभी ऑडियंस को इनके खिलाफ करके यहाँ से दफ़ा करते हैं। ये तुम्हारी प्लानिंग है, क्योंकि इसका पिछले वीडियो में ही मैंने आ, कल या परसों के वीडियो में ही मैंने देखी थी कि ये बार बार बोल रही थी कि हमने बड़ी मेहनत से इसको कपड़े पहनाए, होए होए, हमने बड़ी मेहनत से कपड़े पहनाए, आप लोग ऐसी वो ऐसे ना लीक करो, हमने कतरा कतरा करके उसको कपड़े पहनाए। तो वो सीन के बाद में ना आ, मुझे हाँ लगा था कि तुम लोग ज़रूर अब इसके पीछे पड़ोगे ताकि ये मजीद पिटारा को और ना एक्सपोज करे। और रही बात के जो पैनलों पे वो जाके पैनल पे जाके बैठती है, हाँ उसको भी बोला जा रहा था कि ये बच्चों के ऊपर बात करती है। वाह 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 वाह, तालियां बजाओ। पता है जब वो हेटर के बच्चों पे बात करती है ना तो इनके कान बंद हो जाते हैं, इन लोगों को सुनाई नहीं देता था, इन लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, इन लोगों ने कभी आवाज़ नहीं उठाई। जबकि बच्चे बच्चे होते हैं चाहे वो किसी के भी हो, लेकिन इन लोगों ने कभी भी किसी को भी कुछ नहीं बोले कि लोग क्यों बच्चों पे बात कर रहे। अब इन लोगों को वो भी बुरी लगने लग गई क्योंकि इसके पैनल पे वो बिठा के बात करवाती है। और जब हम बोलते थे कि ये तो पहले आ, सलमा सपोर्टर थी, उसके बाद में ये वहाँ पे चली गई ना, ये तो सलमा की है ना उसकी है ना नैना की, किसी की नहीं है, ये अपना चैनल चला रही। तो लोगों को बड़ी मिर्ची लग गई, बुरा लग गया कि नहीं भाई वो तो हमारी बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्टर है। और अब बोला जा रहा है कि वो सपोर्टर नहीं है उसको भी आके गोचू ने डिसऑन करके गया है। वाह वाह वाह। अब बोला जा रहा है ताइला जी सुनिए सुनिए, ये ना बच्चों पे बात करती है, इसने हमारे बच्चों पे भी बात की, इसने Babar के बच्चे के बारे में ऐसा बोला। अब याद आया तुझे कि वो बच्चों पे बात करती है। जब खुद पे आती है ना तभी इंसान को एहसास होता है कि सामने वाले पे क्या बीती होगी। अच्छा, बाकी इसने ये भी बोली कि उसने दो चार बंदों की वॉइसें रखी हुई है और उनको ब्लैकमेल कर रही है, उनको धमकियां दे के अपने साथ बिठा के तो सच बोलने से रोकती है और मतलब खुद का सपोर्ट करने लगाती है। तो यही सारी बातें ये बाजू हुई थी। तो इन लोगों ने बोले थे कि नहीं सलमा झूठी है, ऐसा कुछ नहीं है, कोई अपनी वॉइसें इस तरह से थोड़ी ना दे देगा। और मतलब बस हर चीज़ में लोग सलमा को, मुझे और जो भी सलमा के सपोर्ट में थे उनको ही गलत बताते थे कि नहीं ये बंदी सही है, तुम लोग ही गलत हो। जब ये सलमा के ख़िलाफ़ बैठी थी ना बोलने के लिए और कुछ लोग इसको सपोर्ट कर रहे थे, तब यही लोग थे जो इसको सही और सबको गलत बोल रहे थे, सबको, और मेन सलमा को उसके ऊपर हंस रहे थे। तो मैंने वही टाइम पे बोली थी कि बल्कि हम खुश हैं, हम बहुत खुश हैं कि तुम लोगों ने ना रख लिए इसको, जो काम है ना हमने नहीं किए ना, अब ये करके बताएंगी तुम लोगों के बीच में। तो तुम लोगों को तो बड़ा मज़ा आ रही थी कि ताला तो अच्छी है, इसके लिए हमारी तलब आ ले सब जने, है ना। देखो दूध वाला भी आ गया, दही वाला भी आ गया, ये भी आ गया, वो भी आ गया। क्यों? क्योंकि पिटाला अच्छी है। ये बकवास कर रहे थे ना। अब झेलो भाई, क्या हो गया, अब क्यों तुम्हारे को तकलीफ हो रही है भाई वो औरत से? बाजी आपने जितनी भी बात की है ना तो सबका एक ही जवाब है कि ये सब पिटारा करवा रही है। आप लोग मानो या ना मानो, आप लोगों को आज नहीं तो कल साबित हो जाएगा। क्योंकि केस बीबी की आप जाके पुरानी लाइवें सुनो, उसके अंदर उसने क्या बोली थी, टोटल रिएक्शन चैनल बंद होना चाहिए, टोटल मीन्स के सपोर्टर भी नहीं चाहिए, हेटर भी नहीं चाहिए, क्योंकि आने वाले दिनों में उसको पिटारा को बाहर जाना है और पिटारा को पॉलिटिक्स में आ, ये करना है, तो उसको ना कोई भी नहीं चाहिए, ना सपोर्टर ना हेटर। तो आप लोगों के साथ में जो हो रहा है ना वो खुद पिटारा करवा रही है, गेम के साथ करवा रही है। पहले आ, हेटरों के पीछे लगी, सब के सब छोड़ दिए पिटारा के ऊपर रिएक्शन देना, डरने लग गए कि भाई केस हो जाएंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, सब चुप हो गए। अब रह गए हो तुम लोग, तुम्हारा भी तो नंबर आना था ना, तो मेक श्योर कर लो तुम लोग जाओ पता लगाओ, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रूफ मिल जाएंगे कि ये सारा कुछ पिटारा खुद करवा रही है और वो खुद चाहती है कि तुम लोग है ना उसका पीछा छोड़ दो, तो प्लीज़ उसका पीछा छोड़ दो।
अच्छा, तो ये जो बाजी कह रही है ना कि फ़ातिमा के लिए उसने आके लाइव में बताई कि वो फ़ातिमा के साथ में नहीं है, और फिर ये बाजी बोल रही है कि नहीं नहीं वो तो फ़ातिमा के सर पे हाथ रखी, इसने डीडी को डिसऑन किया है। ये क्यों नहीं बोलती बाजी कि तुम्हारी जो मालकिन है ना उसकी पोल खुल रही है कि वो कैमरे के सामने आके सर पे हाथ रख के और इतना लुल्लू लुल्लू पुचू पुचू करती है और पीठ पीछे वो उसको किस तरह से नवाजती है और किस तरह से उसको गिरा रही है। तो ये बात तो बस वही है ना कि तुम लोगों का हमेशा का डायलॉग कि हमने बड़ी मेहनत से उसको कपड़े पहनाए हैं तो आप लोग मत उतारो, यही है ना, यही बात है। बस यही लिए तुमको डर लग रहा है कि भाई हमने तो कपड़े पहनाए, अभी आके सच्चाई बोल के उतार रही है। तो ये बात है ना कि ये है कि पिटारा फ़ातिमा को सिंपैथी देंगी और फ़ातिमा के लिए वो कुछ अच्छा सोचती है, बिल्कुल भी नहीं। अगर के अच्छा सोचती और अच्छी होती ना वो, तो वो पहले ही सबको ना रोकती कि फ़ातिमा के हक में बात मत करो। अभी भी जो सब जने फ़ातिमा के खिलाफ हुए पड़े हैं तो वो किसकी वजह से? पिटारा मैडम के ऑर्डर की वजह से, क्योंकि फ़ातिमा के चैनल चलने लग गया था और पिटारा कभी भी नहीं चाहेंगी कि किसी का भी चैनल उसके आगे जाए। देखा है ना आप लोगों ने मीटअप का वीडियो, बर्थडे का वीडियो, पार्टी का वीडियो, कोई भी वीडियो रहने दो, पहला मैं डालूंगी, बाद में सब जने डालेंगे। वो मुंह से बोलती है, आप लोगों को लगता है कि वो किसी का चैनल चलने देंगी? तो जो भी फ़ातिमा के साथ में हो रहा है ना वो सब करवाने वाली पिटारा खुद है। तो बाजी ऐसा मत बोलो कि पिटारा बहुत अच्छी है, पिटारा ने तो डीडी को डिसऑन की, वो सब दिखावे के लिए था। अगर इतनी अच्छी होती ना तो जैसे ही आ, क्या नाम है फ़ातिमा का घर ख़राब हुआ वैसे ही उसका रिएक्शन आना बनता था, जो कि नहीं आया। वो मीटअप पे आई, फ़ातिमा का मुंह पे मुंह पड़ा, तब जाके उसके मुंह से दो लफ्ज़ निकले, सब्र कर लो, देखो मैंने भी सब्र की, अल्लाह ने मुझे गाड़ी दिया, घर दिया, बंगला दिया है ना, ये डायलॉग मारी उसने। उसने ये नहीं बोली कि डीडी ने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया, ये सारा कुछ कुछ भी नहीं बोली उसने। तो कपड़े पहनाना बंद करो अपनी मालकिन को, और थोड़ा है ना रमज़ान का खौफ खाओ, झूठ बोलना बंद करो। तो बस अब देखते हैं आगे आगे और क्या होता है। बस जो तबाहियाँ यहाँ पे लोगों ने ही करवाई थी, देखो मैं पहले से बोलते आ रही हूँ ना कि ये बंदी को जैसे कि वहाँ पे वो फेक एडवोकेट ने आके क्या बोली कि इसको वहाँ पे लेके आने के लिए बोला गया था तो मैं लेकर आई हूँ। तो आप लोग खुद सोचो कि ये सारा कुछ जो भी हो रहा है ये कौन करवा रहा है, जिसने उसको वहाँ पे बुलाई है वही करवा रही होगी ना। इनके समझ में नहीं आ रहा है, यहाँ पे पहले भेजना, यहाँ के सारे के सारे सपोर्टर हटाना, अब वहाँ पे यही काम करवाना, ये खुद पिटारा करवा रही है। यहाँ पे भी उसी ने ये सारा कुछ करवाई थी, वहाँ पे भी वही करवा रही है। आज नहीं तो कल ये बात साबित भी हो जाएंगी, जैसे हर एक बात साबित हुई है। बाकी आ, मुल्तानी आंटी, आ, दूसरों के ऊपर जब हंसते हो ना तो वो किस तरह से होता है पता है, ऊपर देख के थूकने का हिसाब होता है। जब ऊपर देख के थूकोगे ना तो मुंह पे ही आएगा, तो आगे से ना थोड़ा सी ना खुदा का खौफ रखना। चले इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।